अगर आपके मसूड़ों से खून आता है तो आज के वीडियो में आपको 3 ऐसे घरेलू उपाय बताऊंगा जो अगर आप करोगे या फिर जिसका यूज़ करके आप जो मसूड़ों से खून आता है उसको तुरंत बंद करवा सकते हो। नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr.Akshay Kadam और आप सबका फिर से एक बार मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो बहुत सारे मैंने इस पे ऑलरेडी 2-3 वीडियोस बनाए हैं कि अगर आपके मसूड़े से खून आता है फिर आप क्या क्या कर सकते हो। आज का एक शॉर्ट वीडियो रहेगा, इसमें मैं आपको 3 ऐसी होम रेमेडीज़ बताऊंगा जो आप यूज़ करके आपके जो मसूड़े हैं उसको हेल्दी भी कर सकते हो और आने मसूड़े से जो भी खून आता है उसको भी स्टॉप कर सकते हो। सिर्फ कंडीशन एक ही है, अगर बहुत ज़्यादा आपके मसूड़े फूले हुए और बहुत ही ज़्यादा उसमें से खून आता है, मवाद आता है, बहुत ज़्यादा सूजन है, तो फिर ये होम रेमेडी काम नहीं करेगी या फिर उतना असरदार साबित नहीं होगी। तो अगर ऐसी कंडीशन है तो फिर आपके लिए मैं एडवाइस करूंगा कि आप एक बार आपके नियरेस्ट dentist को ज़रूर दिखाइए। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहली होम रेमेडी है ऑयल पुलिंग। इसका जिक्र मैंने पहले वीडियो में भी किया है कि अगर आपके मसूड़ों से खून आता है तो ऑयल पुलिंग एक बहुत ही कारगर और बेहतरीन होम रेमेडी है। उसमें क्या करना है आपको जो भी एडिबल कोकोनट ऑयल आपको या तो मार्केट में भी मिल जाएगा या फिर आपके घर में अगर कोकोनट है उसको आप पीस के उसमें से थोड़ा सा ऑयल निकाल के या उसको ग्राइंड करके या फिर जो भी आपके पास कोकोनट ऑयल अवेलेबल है घर पे वो मुंह में लेके उसको अच्छी तरह से 10 से 15 मिनट के लिए उसको मुंह में अच्छी तरह से सब जगह घुमाना है। अभी आप जब भी ये प्रोसीजर स्टार्ट करोगे तो आपको स्टार्टिंग फेज़ में ही 10 से 15 मिनट आप ये नहीं कर पाओगे। आपको पहले 2 से 3 मिनट, फिर 3 से 4 मिनट, ऐसा थोड़ा थोड़ा टाइम बढ़ाना है। और फिर जब आप उससे अच्छी तरह से मुंह में घुमाओगे उसके बाद उसको थूक देना है। और फिर नॉर्मल जो अपना नॉर्मल वाटर जो रहता है, जो ज़्यादा ठंडा नहीं चाहिए, थोड़ा सा गुनगुना पानी जैसा रहता है, तो उसमें वो मुंह में लेके उससे हल्के से कुल्ली कर सकते हो। दूसरी होम रेमेडी है, अगर आपके पास एलोवेरा है, एलोवेरा लगभग आपके घर में मिल जाएगा, तो एलोवेरा का जो अंदर का पल्प है उसको आपके उंगलियों पे लेके जो भी आपके मसूड़े हैं उसमें अच्छी तरह से मसाज करना है। आप जब मसाज करना है तो मसाज आप राउंड मोशन में करोगे, जैसे कि आपका मसूड़ा है तो आप उंगलियों पे वो जो अंदर का पल्प रहेगा एलोवेरा का वो लेके उससे आपको ऐसा राउंड मोशन में अंदर से, मतलब जो भी मसूड़े के ऊपर से मसाज करना है, ये साइड से, ये साइड से और लोअर की भी दोनों साइड से, तो चारों साइड से आपको मसाज करना है। उससे जो भी आपका जिंजावा यानी मसूड़ा है उसका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा मेंटेन हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा जो होम रेमेडी है उससे है नॉर्मल सॉल्ट वाटर गार्गल, मतलब थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है और उसमें एक आधा चम्मच सॉल्ट यानी नमक डाल के उससे सिंपल कुल्ला करना है सुबह शाम दोनों टाइम। ये जो तीनों भी होम रेमेडीज़ बताई है इससे आपके जो मसूड़े हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आपके मसूड़ों में कुछ प्रॉब्लम है या फिर खून आता है तो ही आप ये यूज़ कर सकते हो। इवन आपके मसूड़े नॉर्मल है तो भी आप इन होम रेमेडीज़ का यूज़ कर सकते हो। एक मेंटेनेंस थेरेपी भी उसे हम बोल सकते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है या फिर आप ये होम रेमेडी 8 से 10 दिन कंटिन्यू यूज़ करके भी अगर आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो फिर आपको नियरेस्ट dentist के पास जाके एक बार दिखाना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। Thank you. जय हिंद।